हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल engineering Guruji में। आज के इस वीडियो में हम लोग एक फिटर को जॉब इंटरव्यू में मेजरिंग यूनिट्स के ऊपर पूछे जाने वाले कुछ क्वेश्चन और उसके आंसर के बारे में जानेंगे। तो वीडियो बहुत नॉलेजेबल होने वाला है दोस्तों। अगर चैनल में नए हैं और इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो अभी तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए जिससे आप लोगों को रेगुलर नोटिफिकेशन मिलते रहेगा। दोस्तों चैनल का मेंबरशिप अभी तक अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो तुरंत जाकर चैनल का मेंबरशिप ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि मेंबर्स के लिए स्पेशल वीडियो अपलोड हो चुके हैं दोस्तों। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। वीडियो में बने रहिएगा अंत तक, वीडियो को एकदम स्किप मत कीजिएगा दोस्तों। जितने भी क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और जॉब इंटरव्यू में इस पे से आपको कुछ क्वेश्चन तो ज़रूर पूछे जाएंगे। अगर आप fabrication fitter है तो पूरा वीडियो को वॉच कीजिएगा, क्योंकि मेजरिंग यूनिट्स के ऊपर fabrication fitter को बहुत ज़्यादा पूछा जाता है दोस्तों। तो चलिए करते हैं स्टार्ट। पहला क्वेश्चन है how many M M in one inch. बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन जॉब इंटरव्यू में बहुत बार पूछा गया है दोस्तों कि एक इंच में कितने एम एम होते हैं। तो आपको आंसर देना है 25.4 एम एम। एक इंच में कितने एम एम होते हैं? 25.4 M M. Question number two में चलते हैं, how many inch in one feet. एक फीट में कितने इंच होते हैं? एक फीट में दोस्तों 12 इंच होते हैं। आप लोगों को जब भी पूछा जाए कि एक फीट में कितने इंच होते हैं, how many inch in one feet, तो आपको बोलना है 12 इंच। चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री में, how many feet in one metre. एक मीटर में कितने फीट होते हैं? जब भी आपको पूछा जाए कि एक मीटर में कितने फीट होते हैं तो आपको आंसर देना है three point two eight zero eight feet. Three point two eight zero eight feet, ये आप लोगों को याद रखना है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर फोर है how many micron in one M M. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये जॉब इंटरव्यू में एक फिटर को बहुत बार पूछा गया है, how many micron in one M M. तो आपको आंसर देना है one thousand micron in one M M. एक एम एम में कितने माइक्रोन होते हैं? एक हज़ार माइक्रोन होते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर फाइव में चलते हैं, how many M M in one centimetre. One centimetre में कितने एम एम होते हैं? तो इसका आंसर आप लोगों को देना है दस एम एम। कितने देना है आंसर दोस्तों? दस एम एम। एक सेंटीमीटर में दस एम एम होते हैं।
क्वेश्चन नंबर सिक्स में चलते हैं, how many metre in one kilometre. ये भी बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत बार पूछा गया है जॉब इंटरव्यू में कि how many metre in one kilometre. Simple सा क्वेश्चन है, इस पे आप लोगों को आंसर देना है एक हज़ार मीटर, वन थाउजेंड मीटर होता है एक किलोमीटर में दोस्तों। Question number seven, how many centimetre in one feet. One feet में कितने सेंटीमीटर होते हैं, ये आप लोगों को पता होना चाहिए दोस्तों। वन फीट में thirty point four eight centimetre होते हैं। वन फीट में कितने सेंटीमीटर होते हैं? Thirty point four eight centimetre. जब भी आपको पूछा जाए कि how many centimetre in one feet, आपको आंसर देना है thirty point four eight centimetre. Question number eight में चलते हैं, how many M M in one feet. How many M M in one feet, one feet में कितने एम एम होते हैं, तो आपको आंसर देना है दोस्तों three hundred four point eight M M. आप लोगों को हमेशा याद रखना है कि एक फीट में कितने एम एम होते हैं, three hundred four point eight M M होते हैं दोस्तों, इसको आप लोगों को याद रखना है। क्वेश्चन नंबर नाइन में चलते हैं, how many centimetre in one metre. One metre में कितने सेंटीमीटर होते हैं, ये भी बहुत बार जॉब इंटरव्यू में पूछा गया है दोस्तों, तो आपको इसका आंसर देना है हंड्रेड सेंटीमीटर। एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, हंड्रेड सेंटीमीटर, इसको आप लोगों को याद रखना है दोस्तों। अभी जो ये दो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है इसको एकदम नोट कर लीजिए, ये जॉब इंटरव्यू में फिटर को पूछा ही जाता है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर टेन है, what is the least count of micrometer. ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जॉब इंटरव्यू में एक फिटर को बहुत बार पूछा गया है, जितने बार भी जॉब इंटरव्यू फिटर का हुआ है तो ये वाला क्वेश्चन जो है ये कॉमन क्वेश्चन है, ये पूछा ही जाता है दोस्तों। What is the least count of micrometer, micrometer का लीस्ट काउंट क्या है, तो इसको आप लोगों को याद रखना है। मैनुअली माइक्रोमीटर जो होता है दोस्तों उसका लीस्ट काउंट है zero point zero one M M, और जो डिजिटल माइक्रोमीटर आता है दोस्तों, अभी जो नया अभी यूज किया जाता है डिजिटल माइक्रोमीटर, उसका जो लीस्ट काउंट है दोस्तों zero point zero zero one M M. जो मैनुअली माइक्रोमीटर है उसका है zero point zero one M M और जो डिजिटल माइक्रोमीटर है उसका है zero point zero zero one M M. Question number eleven में चलते हैं, what is the least count of vernier caliper. ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि वर्नियर कैलिपर का न्यूनतम माप क्या होता है। तो जो वर्नियर कैलिपर का लीस्ट काउंट है दोस्तों वो है zero point zero two M M. ये आप लोगों को याद रखना है। अभी मैं एक क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर आप लोगों को कमेंट करके ज़रूर देना है। अगर आपने वीडियो को लास्ट तक देखा है तो ये आप आसानी से बता सकते हो दोस्तों।
How many centimetre in one feet, इसका आंसर आप लोगों को देना है कि how many centimetre in one feet, one feet में कितने सेंटीमीटर होते हैं, ये कमेंट करके आप लोगों को ज़रूर बताना है दोस्तों। इससे मुझे पता चलेगा कि आपने वीडियो को फुल वॉच किया है दोस्तों। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर इस वीडियो से आपको कुछ भी अच्छा सीखने मिला, नॉलेज मिला, तो अभी तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आप लोगों को रेगुलर नोटिफिकेशन मिलते रहेगा दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।